तो बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, बताते चलें आपको सीएम नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री की मुलाकात को लेकर इधर जीतन राम मांझी ने कहा है कि इसके कई राजनीतिक मायने हैं और इस पर, इस बयान पर सियासी घमासान मचा हुआ है। आपको बताते चलें कि जी ट्वेंटी डिनर कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे हुए थे सीएम नीतीश कुमार।
कि माननीय जीतन राम मांझी जी फ्री होल्ड है। दशरथ मांझी को भारत रत्न मिले, इसके लिए उन्होंने कभी निवेदन नहीं किया। और उनको तो नंबर टू से भेंट होता है अमित शाह जी से। और देश के आदरणीय राष्ट्रपति जिनको संसद भवन में के उद्घाटन समारोह में इसलिए नहीं बुलाया गया कि वो दलित और आदिवासी हैं, तो मुख्यमंत्री जी से मिलने की इच्छा अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडेन ने किया। समझ में नहीं आ रहा है कि नीतीश कुमार जी का व्यक्तित्व क्या है।
देखिए, वो तो समारोह में स्वाभाविक रूप से सभी मुख्यमंत्री को आमंत्रित किया गया था, तो माननीय मुख्यमंत्री जी गए थे। अब इसको हर चीज़ का राजनीतिक मायने लगाया जाए, मेरी समझ से ये हल्की बात हमेशा मांझी जी करते रहे हैं और यही करने में रह जाएंगे और उनको कोई नोटिस नहीं लेता है, उनकी बात को बिहार की जनता गंभीरता से नहीं लेता है। स्वाभाविक है कि वो गए थे मीटिंग में और मीटिंग से चले आए।
देश के सभी मुख्यमंत्रियों को आमंत्रित किया गया था महामहिम राष्ट्रपति के तरफ से भोज के लिए। अब बाइडन साहब मिल रहे हैं और साथ में नरेंद्र मोदी जी ही मिल रहे हैं, खड़ा हैं। तो नरेंद्र मोदी जी बाइडन, तो बाइडन से मिल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी से मिल रहे हैं, पहले ये क्लियर करना चाहिए था जीतन राम मांझी जी को। चेहरे की जो दिशा है वो तो बाइडन की तरफ दिख रहा है। और बाकी बात तो है कि जीतन राम मांझी जी व्याकुल हैं मानसिक रूप से, कहने का मतलब कि इस उम्र के पड़ाव पर आ गए हैं, क्या बोलेंगे कहना मुश्किल है।
देखिए, हम लोग सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास जीतने वाले लोग हैं। तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने बिहार की महत्ता को बढ़ाया है जी ट्वेंटी में, नालंदा विश्वविद्यालय का बैनर देके। तो मुख्यमंत्री जी तो भाई वहाँ गए तो स्वाभाविक है कि प्रधानमंत्री जी ने उनका परिचय कराया और मुख्यमंत्री जी का ये कदम स्वागत योग्य कदम है। और राजनीति में तो कभी भी कुछ संभव है। देखिए, इसका अर्थ का अनर्थ लगाने की ज़रूरत नहीं है।